बिग बॉस की गिरती TRP, TRP की असली वजह और प्लस कैसे गिरती TRP को बचाने के लिए लिया गया Sidharth Shukla का नाम, आइए इस वीडियो में आपको बताता हूं। स्वागत है आपका Fifafooz में, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल भोज। चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करें। दोस्तों, सोशल मीडिया पे Fifafooz के ऑफिशियल हैंडल्स को फॉलो करें, साथ ही साथ मैं भी अवेलेबल हूं R H U L B H O J Rahul Bhoj के नाम से, तो वहां पर मुझे फॉलो ज़रूर करें। अब बात करते हैं कि कैसे जब TRP गिर गई है पूरी तरीके से, TRP ज़ीरो आ गई है लगभग दोस्तों, तो आ गई है याद सलमान साहब को Sidharth Shukla की। अगर आपने वीकेंड का वार ध्यान से देखा होगा, अगर आप वीकेंड के वार में शब्दों को ध्यान से सुन रहे होंगे, तो आपको बताना चाहता हूं मैं दोस्तों कि Sidharth Shukla, जी हां, Sidharth Shukla का नाम आया सामने। सलमान साहब ने बोला कि कोई भी मुझे ऐसा Strong नज़र नहीं आ रहा। एक सीज़न था जहां पे साफ तौर पे चीज़ें दिखाई जाती थी, जहां पे साफ तौर पे चीज़ें होती थी। Sidharth Shukla की अगर बात करें तो साफ तौर पे चीज़ें आती थी। बट अगर बात की जाए अब तो दोस्तों बिग बॉस के घर में सचमुच में कोई भी साफ साफ क्लियर तौर पे विनर नज़र नहीं आ रहा है। दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं कि सलमान साहब ने गिरते TRP को लेकर, साथ ही साथ घर में जिस तरीके से दुश्मनियां चल रही हैं या दुश्मनी नहीं भी चल रही है, सुबह लड़ते हो शाम को दोस्त बन जाते हो, उस चीज़ को लेकर एक बड़ी बात बोली है कि Sidharth Shukla एक वो था जो कि बहुत ज़्यादा Strong था, राइट। और यहाँ पर आसिम का भी नाम लिया गया, उस पूरे सीज़न का नाम लिया गया कि वो सीज़न कितना ज़्यादा शानदार था। और आपको बताना चाहता हूं उसके बाद तो सोशल मीडिया पे जैसे Sidharth Shukla फिर से छा गए, हैशटैग शुरू हो गए उनके। तो दोस्तों इस बार भी काश अगर ऐसा होता कि सिद्धार्थ भाई हमारे बीच में होते तो हो सकता है कि Bigg Boss 15 में भी वो वापस आ जाते TRP को बढ़ाने के लिए। आप लोगों को क्या है कहना, कितना मिस करें आप सिद्धार्थ भाई को, कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलता हूं मैं, अपना ख्याल रखें।